Hello everyone, my name is Shailesh and you are watching Shailesh Digital Guys इस video में हम डिस्कस करने वाले दो ऐसे फीचर्स के बारे में जो कि हमें Instagram और TikTok के तरफ से मिल रहे है दोस्तों Instagram ने अपने following टैप में दो ऐसे listing categories को plus कर दिया है जिनकी मदद से आप आपकी जो feed है उस पे सबसे ज़्यादा visibility कौन से account की है यह देख सकते है और दूसरा जो है वह दोस्तों यह है कि आप कौन से account के साथ में बहुत ही कम यानि कि rarely engaged है इसको आप देख सकते है और अगर मैं TikTok की बात करूँ तो TikTok TikTok के desktop version पे आप video content को upload कर पाऊंगे यह एक features update हुआ है गैस तो इनके बारे में अगर आप ज़्यादा जानना चाहते तो इस video को पूरा देख सकते है आगे बढ़ने समयल में आपको बता दू कि मैं Instagram पर ज़्यादा active हो रहता हूँ इसके वेज़े से आप मुझे Instagram पर follow गर सकते है और digital marketing से related अगर आपको कुछ पूछना है तो आप direct मुझे वहाँ पर पूछ सकते है गैस तो सबसे पहले हम बात करते है Instagram की तो Instagram ने अपना एक features update कर दिया है जो कि following tab में है जब भी आप अपने Instagram को open करोंगे और following tab में जाओंगे तो वहाँ पर आपको दो नए listing categories देखने के लिए मिलेगे एक दोस्तों यहाँ है कि most visibility की category है जिससे दोस्तों आपको यहाँ पता चलेगा कि आपके आप जो feed अपलोड करते हो तो आपके feed में सबसे ज़्यादा कौन से account visible है और दूसरा जो है वहाँ list interacted with का है इसका मतलब दोस्तों यहाँ है कि आपको कौन से account के साथ में बहुत ही कम engage रहे थे हैं यानि कि बहुत rarely आप engage रहे थे इससे दोस्तों आपको पता चल पाएगा कि आपको किसे follow करना है और किसे unfollow करना है दोस्तों most visibility visibility account से आपको यह समझ में आएगा कि आपको follow कोन कर रहा है आपके feed पर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा active कोन है visibility किसकी सबसे ज़्यादा है इस यह जो category है यह Instagram के defined feed algorithm based है इसके वज़े से आपको यह समझ में आएगा कि आपको कौन से account आपके feed पर ज़्यादा visible कर रहा है और आपको कौन से account जिनके साथ में आप rare लिएंगे जो कि आपको पसंद नहीं है आप उन्हें अगर हटाना चाहते तो हटा सकते है या फिर आप उन्हें unfollow भी कर सकते है इस आपके जानकरी के लिए बता दूँ कि गईस Instagram ने इस features को update किया क्योंकि अगर देखा जाये तो Instagram पर जो users के numbers है वह बढ़ते जा रहा है और इसके वज़े से वह किसी और page को या फिर अपने friends को या फिर जिने भी वह follow करना चाहते है वह follow के numbers जो है वह बढ़ते रहे और Instagram अपने algorithm में भी update कर रहा है और इस features का benefit Instagram के सभी users को मिलेगा और साथी social media marketer को भी मिलेगा क्योंकि एक survey के मताबिक यहाँ पता चला है कि जो social media guru है उन्होंने यहाँ उनका यहाँ कहिना है कि जो Instagram पर follow करते हैं यह ज़्यादा effective नहीं होते हैं क्योंकि अभी recently एक survey में पाया गया कि Instagram users जो भी Instagram को use करते हैं वहाँ अपने selective followers रखते हैं और follow भी करते हैं तो वहाँ अपने selective person को ही follow करते हैं तो यह जो features है यह उन जैसे Instagram users को या फिर social media marketer को बहुत ही अच्छा benefit मिलने वाला जब हम बात करते हैं तो TikTok के तरफ से हमें जो update मिल रही है उससे यह पता चल रहा है कि TikTok ने अपने TikTok.com याने की web-based platform जिसे हम desktop पर use करते हैं वहाँ पर अगर आपको किसी content को याने की कोई भी अगर वीडियो को upload करना चाहते हैं तो वहाँ से अब आप कर पाऊंगे दोस्तो इस option को TikTok ने rollout कर दिया है दोस्तो TikTok की अगर मैं बात करूँ तो यह short video based platform है जहाँ पर आप वो short videos upload करते हैं TikTok company का कहना यह है कि इस option को rollout करने की वज़े से TikTok users जो भी है वह desktop का ही use करके अपने video को upload कर पाएंगे और साथी साथ desktop पर अच्छे से editing भी कर सकते है और साथी अपने video को polish दे सकते है जिसके वज़े से आप जो video जो है वह TikTok को TikTok पर publish करने के लिए उन्हें easy जाएगा और साथी साथ दूसरा benefit यह भी मिलेगा कि जो भी TikTok user अपने video को upload करना चाहते हैं उससे ज़्यादा से यह जो platform है यह short video based platform है तो इसके वज़े से जो younger audience है यह marketer को मिल सकती है तो guys अगर आप तो TikTok के desktop upload का option यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको TikTok पर login होना होगा तो यह जो login है यह आप अपने जो register mobile phone से या पिर आपकी जो भी register e-mail idea उससे अगर आपने TikTok का अकाउंट बना है तो उससे आप sign in कर सकते हैं और इसके बाद में आप desktop का use करके अपने वीडियो को upload कर सकते हैं दोस्तों तो उम्मीद करता हो कि आपको वीडियो अच्छे लगी होगी इसके बारे में आपके दिल में कुछ भी सुझागा सवाल हो तो नीशी कमेंड बॉक्स में कमेंट कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब फिर ना मत भूलिया क्योंकि इस तरह आपके वीडियोस में अक्सर लेके आते रहते हो जिसके नोटिफिकेशन आपको मेंते रहेंगे थैंक्स फोर वाचिंग दिस वीडियो बाई